हेलो फ्रेंड, हमारे चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो आज हम आपके लिए लेकर आए हैं बड़ी साइज़ की कुर्ती, तो जिसके लिए हमने ये सवा दो मीटर कपड़ा लिया है। इसमें से हम बड़े साइज़ में कुर्ती कट करेंगे। तो यहाँ से देखिए हमने अपने मेज़रमेंट के हिसाब से रख लिया है फोर लेयर करके, और एक्स्ट्रा कपड़े को कट कर देंगे। इसमें से हम बाजू वगैरह बनाएँगे। तो यहाँ से इसे अलग कर देंगे। कपड़े को हमने फोर लेयर में रखा है। तो सबसे पहले ऊपर से हम तीरा नाप लेंगे। तीरा रहे हमारा सोलह सोलह का लेंगे आठ इंच। तो आठ हमने ऊपर से तीरा लिया है तो उतना ही हमें आर्म होल्स लेने तो आठ इंच पर ही हम आर्म होल्स का मार्क करेंगे। ठीक है, यहाँ पर आठ इंच पे कर दिया है। तो यहाँ पर हमें हाफ़ में करना है, चार इंच पे एक और मार्क डालना है और यहाँ बैक के लिए डेढ़ इंच पर और फ्रंट के लिए एक इंच पर। तो जो हमने चार इंच पे मार्क डाला है उसको इस बैक के मार्क से मिलाएँगे, इस तरीके से गोलाई दे देंगे और हाफ़ इंच के अंदर की तरफ़ गहराई लेंगे और ये फ्रंट पीस के लिए है। ठीक है, ये हमारी बैक के लिए और फ्रंट के लिए। अब हमें अपना गला ऊपर से रखना है थ्री इंच। आप थोड़ा बहुत कम या ज़्यादा कर सकती हैं। तो नीचे की तरफ़ जो हम गला रखेंगे वो सिक्स एंड हाफ़ इंच यानी साढ़े छह इंच तैयार रखेंगे, तो हम सात इंच ले रहे हैं यहाँ पर और तीन इंच अंदर की तरफ़ यहाँ से। तो इसे भी हमें सीधा करके बॉक्स बनाना है और इसमें हमें गोलाई देनी है। आप कोई भी शेप गले में कट कर सकती हैं। तो हाफ़ इंच हमें इसे आर्म होल्स की तरफ़ से डाउन करना है और नेक की तरफ़ मिलाना है। तो इसे अच्छे से सेट कर लिया है हमने बिल्कुल बराबर में। अब यहाँ से अपनी चौड़ाई लेंगे तो चौड़ाई है हमारी चालीस, तो चालीस का फोर्थ भाग होगा दस। आप अपने हिसाब से लें, कम या ज़्यादा कर सकते हैं। तो दो इंच हम लेंगे एक्स्ट्रा लूजिंग के लिए। तो यहाँ से हमें अपने, आप कितनी स्लिट खुली रखना चाहें उस हिसाब से नाप लें। तो यहाँ पर हम सोलह इंच पे मार्क कर रहे हैं, सोलह इंच रखेंगे और यहाँ पर सात इंच पे मार्क कर रहे हैं कमर के लिए। तो यहाँ से हमें कमर हमारी है नौ फोर्थ भाग और यहाँ पर एक दो इंच लूजिंग, तो ये होगा ग्यारह इंच। और यहाँ से भी हमारी हिप जो है वो दस इंच है फोर्थ भाग और बारह इंच रखेंगे। ठीक है, यहाँ से इस तरीके से इसे तिरछा करके मार्क करना है। छोटे साइज़ की कुर्तियाँ हमने बहुत डाली हुई हैं, आप हमारे चैनल पर देख सकते हो। तो इस तरीके से इसे मार्क कर लेंगे। यहाँ पर हमारी फिटिंग की जो सिलाई आएगी वो आएगा मार्क। ठीक है, यहाँ पर हमारी फिटिंग की सिलाई होगी, ये एक्स्ट्रा है, इसे कट कर देंगे, ये फिटिंग है।
इसे ऐसे ही सीधा रखेंगे, बिल्कुल यहाँ से कट नहीं करेंगे। तो बैक के लिए सिर्फ़ हम हाफ़ इंच पे मार्क डाल रहे हैं, देखिए। कॉलर लगाएँगे तो इसमें सिर्फ़ हाफ़ इंच की शेप डाल रहे हैं, ज़्यादा नहीं कट कर रहे हैं। अब इसकी लंबाई देख लें कि हमें इसकी तैयार जो लंबाई रखेंगे वो इकतालीस इंच रखेंगे, फोर्टी वन इंच। तो इसमें हमने थ्री इंच कपड़ा एक्स्ट्रा लिया है तो यहाँ पर और हाफ़ इंच ऊपर सिलाई में जाएगा तो हमें टू एंड हाफ़ इंच यानी ढाई इंच पर एक कट लगा लेना है जो अंदर की तरफ़ फोल्ड होगा यहाँ से कपड़ा। अब एक्स्ट्रा को कट करेंगे, ये बाहर की साइड से ही कट करना है। सबसे पहले हमें बैक आर्म होल्स की कटिंग करनी होती है। तो अब यहाँ पर इसकी कटिंग हो गई है, इसके बैक पीस को निकाल देंगे। उससे पहले यहाँ पर देखिए कमर की जगह पे एक नॉच लगा लेंगे, छोटे से कट, और हिप की जगह पर भी लगा लेंगे। सिलते समय ये बिल्कुल बराबर में आने चाहिए, वरना कुर्ती टेढ़ी हो जाती है। तो बैक पीस को हमने अलग कर लिया है और बिल्कुल बराबर में रख लिया है तो इसके नेक को कट करेंगे। और जो हाफ़ इंच की गहराई हमने आर्म होल्स में दी है, उसको भी सेम इसी तरीके से कट करना है, जैसे हमने मार्क डाला है। तो इसे हमने पूरे को कट कर लिया है। तो अब इसके लिए हमने बाजू के लिए कपड़ा लिया है। तो देखिए इसकी जो लंबाई है, वो सत्रह इंच है और हमें इसे सोलह इंच रखना है। ये बंद की साइड है, ये खुले की साइड है। तो यहाँ से देखिए हमें खुले की साइड से तीन इंच पे मार्क किया है और ऊपर की तरफ़ ने भी हमने तीन इंच पे मार्क किया है, ठीक है। इस तरीके से इसे तिरछा करके मिला देंगे और हाफ़ इंच की गहराई और देंगे फ्रंट पीस के लिए, ठीक है, यहाँ पर इस तरीके से। और जो भी आपकी बॉटम हो उतना खुला रखें। तो यहाँ पर हमारा छह इंच है तो यहाँ पर हम आठ इंच लेंगे, दो इंच एक्स्ट्रा लिया है। तो इस तरीके से इसे तिरछा करके मिला देंगे और सेम इसी तरीके से इसकी कटिंग करेंगे। तो ये जो हमने फोर लेयर में लिया है कपड़े को दस इंच, आठ इंच के हमारे आर्म होल्स थे तो यहाँ पर दस इंच लिया है। और हाफ़ इंच की गहराई को और कट कर देंगे, ऊपर वाले दो पीस को उठा लेंगे। तो इसकी कटिंग हो चुकी है।
इसमें से हमें अपनी नेक के लिए पट्टी कट करनी है। तो जो ये हमारे गले के अंदर से पैटर्न निकला था वो है, और इसको बिल्कुल बंद की साइड से बंद की साइड रख के और इसे पट्टी कट कर लेनी है। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करें और सब्सक्राइब करने के बाद नोटिफिकेशन बेल को ज़रूर दबाएँ ताकि हर वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिलती रहे। तो देखिए यहाँ से डेढ़ से दो इंच जो भी आपको फोल्ड करनी है उतनी चौड़ाई लें और पट्टी को कट कर लें। ये अंदर से भी कट कर लेंगे। आखिर तक वीडियो देखने के लिए थैंक यू.